चुनावी चेकिंग में दो लाग दस हजार का माल बरामत, दो किलो पांच सो ग्राम चांदी की प्रतिमा वांगू थी जब बनारत से मौगन जा रही थी मतदातों में बटने मौगन जिले में चुनावी चेकिंग के दोराल लाखो रुपए की देवी वा देवताओं के मौगन बताया गया कि उत्तरप्रदेश के बनारत से मत्तरप्रदेश के मौगन जिले में खेप आ रही थी इसी बीच मुकबिर की सूचना पर पुलिस ने हनुमना बॉर्डर पर च चेकिंग लगाई चार पहिया वाहन की सोला नग गडेश प्रतिमा सोला नग लश्मी जी की मूर्ती वा चार सो नग अंगूठी चार पहिया वाहन से परामत की गई है आपको बता दें जब प्रतिवाओं की की मत 2,10,000 रुपए है इन प्रतिमाओं में 2,500 ग्राम चादी का इस्तमाल हुआ है दावा है कि मत्यप्रदेश विधान सबाचुनाओ 2023 में मतदाताओं के बीच बटने के लिए बनारस से चांदी का समान मगाया गया था जो बहु गंजिले के रास्ते रीवा में प्रविस करने वाला था पर निर्वाचन आयोग द्वारा गठेती स्थैतिक निगरानी टीम ने सफेद पोस्नेताओं के किये कराय पर पानी फेर दिया है हनुवना धाना प्रवारी राम सिंग ने बताया कि मत्यप्रदेश में विधान सबाचुनाओं के चलते बॉर्डर में रोजाना सघन चेकिंग अभियान चलाया जाता है यहां 5 नवंबर की जिना दी गई उच्ताच में चालक ने अपना नाम प्रसांत कुमार वर्मा पुत्र नक्षेद प्रसाद वर्मा 30 वर्स निवासी 73 या 78 विसे सगंज वारार सी उत्तर प्रदेश का बताया गया है इसी बीच स्थैदिक निगराने टीम ने वाहन को रोक लिया वाहन की तलास सब्सक्राइब करना नाम पुर्मा अंगूठी और फ्रेम की कुल कीमत 2,10,000 रुपे है इस्थैटिक निगराने टीम ने वाहन प्रमांग यूपी 65 डीजे 5327 को जफ्ट कर थाने में खड़ा कराया है पुलिस चादी की मूर्तियों के मालिक की संबंद में जानकारी जुडा रही है इसकार में डाक्टर आलो कुमार जोकी स्टैटिक इसकार टीम दो के प्रभारी है इनका मुखी योग दान रहा पुलिस प्रकरन दर्जकर जास सुरू कर दी है प्यूरे रिपोर्ट दाखवर्दा अन्योच अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें